हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dhananjai है। हम लोग आज बात करने वाले हैं कि कैसे हम Diwali से आगे अपनी Planning को स्टार्ट करें। जनरली हम लोग अपनी Planning न्यू ईयर में करते हैं और न्यू ईयर में Resolution लेते हैं, ये करेंगे वो करेंगे, और वो Planning कुछ दिन तक तो हमें मोटिवेट करती है एंड फर्दर उसके बाद हम उस Planning में फेल हो जाते हैं। तो मेरा ये सजेशन होगा कि क्यों ना हम ये Planning स्टार्ट में Diwali के टाइम में कर लें। Diwali ट्वेल्थ नवंबर को है और उसके बाद इसके बाद हमारे पास करीब करीब डेढ़ महीने के बाद न्यू ईयर आ जाएगा, तो वहाँ से हम इसको बूस्ट कर लेंगे। यानी जो motivation न्यू ईयर पे स्टार्ट करने पे थर्टी फर्स्ट जनवरी तक जाते आते ख़त्म हो जाती है, वो हम एक वहाँ पे एक और बूस्टर डोज हमें न्यू ईयर का मिल जाएगा और वहाँ पे अपनी चीज़ों को हम रिन्यू कर सकते हैं। तो Financial Planning में कुछ चीज़ें होती हैं, हमारे ऑब्जेक्टिव्स, हमारे जो goals हम कह सकते हैं, हमारी जो प्रेजेंट अर्निंग कैपेसिटी है उसको कैसे इंक्रीज़ किया जाए, और हमारी जो सेविंग्स होती हैं यानी जो हमारा you know Investment बोलना चाहिए, वो कैसे हम उसको डाइवर्सिफाई करके रिस्क को कम करें, आउटपुट को ज़्यादा लें, इन सब चीज़ों पे ही हमें गोल बनाना होता है मोटे तौर पे। मेरा आज सबको आप सबको सजेशन होगा कि अगर आप चाह रहे हो कि अपने जो goals हैं उसको अचीव करो, आप चाह रहे हो कि आपके ऑब्जेक्टिव जो मीट हो टाइम से या बिफोर टाइम, तो आपको सारी चीज़ें पेन डाउन करना पड़ेगा। Pen down is the best thing, जो आप लिखते ही आपको एग्जैक्ट सिचुएशन, सिचुएशन पता चलने लगता है और पता चलेगा तो नेचुरली उस पर आप एक्ट करोगे। कभी भी कोई भी गोल हवा में नहीं बनता, लिखना बहुत ज़रूरी है और ऑब्जेक्टिव को आप क्लियर कर लीजिए ये गोल कब तक अचीव करना है। जो आपकी सेविंग और Investment है उसमें गैप, उसमें जो लैगिंग है, उसमें जो स्टॉप हो जाता है, कभी-कभी वो होल्ड हो जाता है because of the you know unwanted expenditures, या कोई ऐसा कि अर्निंग आपकी फिक्स है, खर्चे के बीच बीच में बढ़ गए या कोई और एक नीड आ गई उसकी वजह से। तो मुझे लगता है इसको आपको हर हालत में डिसिप्लिन तरीके से करते रहना है। अगर आप डिसिप्लिन तरीके से अपने खर्चे को, अपने Investment Strategy को मेंटेन रखते हैं तो आउटपुट बड़ा ट्रेमेंडस होता है। मैं जानता हूँ कि मीट करना या उसको मेंटेन करना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि मैं खुद पर्सनली बड़ी दिक्कत में होता था जब भी कोई Strategy को अपने फॉलो किया, वो Strategy gradually because of any reason बीच बीच में ब्रेक हो जाती थी। And you know if it is you know broken, तो आपको आगे चल के जो आप प्लान करते हो उससे आपको पीछे जाना पड़ेगा। So to meet those challenges आपका मेरा यही सजेशन होगा कि आप उसको बिल्कुल ब्रेक ना करें। एक डेफिनेट टाइम के बाद आपको बहुत अच्छा फ्रूट मिलेगा। नेचुरली मेंटेन करना बड़ा टफ होता है, लेकिन आप मान के चलो आपके पास है ही नहीं, अगर कोई अनफोर्सिन कंडीशंस आ जाती हैं तो आप उसको मीट करने के लिए उसी तरीके से डील करो जैसे कोविड के टाइम में आ गया था और आपके पैसे नहीं थे। सपोज करो कभी आपके पास बिल्कुल पैसे नहीं है और you need to meet certain requirements and things, तो वैसे ही मीट करो उस टाइम भी अगर आपके पास पैसा है तो भी। मुझे लगता है इससे अच्छा कोई प्लान नहीं हो सकता। और बाय दिस वे एक बार आप उसको, अ, न्यू ईयर में अपने तरीके से उसको प्लान कर सकते हो दोबारा से, और एक बूस्टर डोज की तरह से आप देख सकते हो कहाँ का कमी रह गई और क्या आप बेटर कर सकते हो। तो मुझे लगता है कि ये और अच्छा रहेगा। सो इट वाज ऑल, छोटा सा वीडियो था। Thank you very much, bye bye.